मनु नैशनल पार्क के भीतर विशाल नदियों व घने वनों से ठका है मनु नैशनल पार्क देड़ मिलियन हेक्टेर के इस विशाल पार्क में समुत्य तल से देड़ सो से चार हजार मीटर के उचाई पर पाई जाती हैं विभिन प्रकार की वनस्पतियां वजीव जन्तियों ही प्रजादियां मनु नैशनल पार्क का आधा हिस्सा कवर है हरे भरे पेड़ों से और इस हर्याली का राज है मनु नैशनल पार्क की मनु नदी मनु नदी इस नैशनल पार्क को जीवन देती है और इसी नदी के कारण ये पार्क उर्जा से पूर्ण रहता है ये जंगल जानवरों और पोधों की प्रजातियों की एक बे जोड किस्मों का घर है जहां अभी तक पक्षियों की लगबग 850 प्रजातियों की पहचानगी गई है जीव जन्तूओं की विभिन किस्मों के कारण यहे जैव विवित्ता का मुख्य केंद्र है मनु नैशनल पाग अभी भी अंच हुआ है सडक निर्मान प्रकिरिया वमान विये प्रभावों से पार्क की सनरचना और वाटर सेट के कारण इस जगा पर विकास करना एक चुनोती पून समस्या है और यही समस्या इन पेड़ पौधों और जीव चन्तों की प्रजातियों को मानव विकास की भेट से बचा सकती है दुनिया के सबसे बड़े मकाव पैरेट्स में से एक है ब्लूड मकाव पैरेट्स जो सर्ज से पूँच तक 100 सेंटीमेटर के होते हैं इनको हाई संथ मकाव के नाम से भी जाना जाता है ब्लूड मकाव पैरेट्स चार से पांच साल तक अकेले ही रहते हैं और पांच साल तक यह अपने आसपास की दुनिया को जानने की कोशिश करते हैं इन तोदों के 4-5 साल पूरे होते ही, ये इतने मिच्योर हो जाते हैं कि ये निकल पड़ते हैं अपने साथी की खोज में. ये पैरट्स तीन साल में एक ही बार अंडे देते हैं, दो साल तक इन्हें अपने बच्चों के साथ हेना होता है. इन तोदों का पसंदिता खाना है ताड के मेवे, ये तोदे ताड के पेड़ों में से मीठे फलों को खाते हैं, वैसे ब्ल्यूट मकाव पैरट्स ब्राजील में आसानी से देखे जा सकते हैं, लेकिन इनके उपर भी खत्री की घंटी लटकी हुई है, ये पैरट्स कुछी ए ब्ल्यूट मकाव पैरट्स इस दावत को यू ही अपने हाथों से नहीं गवा सकते, ब्राजील में अखरोट नट और बादाव जैसे ड्राइफ फ्रूट्स की कोई कमी नहीं है, जो फ्रूट्स पेड से नीचे गिर जाते हैं, वो भी बरबाद नहीं होते हैं, ब्ल्यूट मकाव पैरट्स अपनी मजबूत चोंच की मदद से ड्राइफ फ्रूट्स को तोड़ कर खाने का मसाली रहे हैं, लेकिन हर मकाव पैरट्स एक जैसे नहीं होते हैं, ये है स्कारलेट मकाव पैरट्स, ब्ल्यू मकाव पैरट्स से बिलकुल अलग होते हैं, और इनके कलर भी एक दू स्पूसरे से अलग होते हैं, Scarlet Makau Parrot ब्यूट Makau Parrot से आकार में थोड़े छोटे होते हैं, Scarlet Makau Parrot लगभक चोतिं से अरते संच के होते हैं, वैसे तो स्कारलेट मकाव पैरट दक्षिन अमेरिका के जंगल में पाये जाते हैं मकाव पैरट 15-20 किलो मिटर तक उड़ान भर सकते हैं स्कारलेट मकाव पैरट के उड़ान का एक ही उदेश्य होता है सरिफ भोजन की तलाश जंगल में हर जानवर ऐसे इस्थान की तलाश करता है जहां उसे पर्याप्त भोजन मिल सके हाला कि इन तोतों की भोजन सुची में मुख्यता फल वक्किडे मकॉडे होते हैं या फिर यो कहें कि ये पक्षी सरवाहारी होते हैं और दक्षिन अमेरिका की इन वर्शावनों के जंगलों में भोजन की कोई कमी नहीं होती है एमेजॉन के जंगल का मिचला हिसा ठका है विशाल काई पेडों से जहां सूर्य के किरण मुश्किल से जमीन को छुपाती है और जमीन का ये हिस्सा भसे रहा है कई छोटे जीवों का जंगल में हर जीवजन्तु माहिर है या तो शिकार के रूप में या शिकारी के रूप में जानवरों की ये जंग इस जंगल को सदैव स्वस्थ वह हरा भरा रखती है और ये संतुलन इस जंगल के पारिस्थिती की तंत्र को स्वस्त रखता है हलाकि मकाव पैरट के बड़े-बड़े समूही यहां भूजन की तलाश में नहीं आए है इनके साथ अन्य पैरट्स की प्रजातियां भी आई है जिनमें कुछ छोटे आकार के तोते भी शामिल है वैसे तो जंगल की हर चीज की नौलेज हर जीव को भली भाती होता है लेकिन मकाव पैरट्स इस हुनर में कुछ ज्यादा ही शामिल है इस समय ये जंगल सिर्फ इनकी चीप चिलनाहट से ही गूंज रहा है मकाव पैरट्स सबसे अधिक शोर करके इस जंगल को अपनी मौजूद की का संखेत देते है इन तोतों का वजन लगबग 2 किलोग्राम तक होता है और इनकी चोच का हिस्सा इतना कठोर होता है कि यह नारियल जैसे कठोर फल की भारिपरत एक बार में ही तोड़ सकते है तोतों की लगबग 370 प्रजादिया होती है और इन 370 प्रजादियों में से सिफ मकाव पैरट्स ही सबसे बड़े आगार्गी होती है मकाव पैरट्स समाजिक होते है और लगबग तीस सदस्यों वाले जुंड में रहेकर एक समू बनाते हैं यह मकाव अपने जोडे की तलाश में है और शायद इसको एक साथी भी मिल गया है लेकिन अभी इसका पूरा गाम नहीं हुआ है इसको थोड़ी और महनत करनी होगी ताकि यह नल इस मादा को पूरी जिन्दिगी अपना साथ ही बना सके मकाव पार्ट का जीवन काल सतर से असी वर्ष तक होता है यानि साधारन मनुष्य के सामान सतर से असी वर्ष तक यह जिवत रह सकते हैं अगर मनुष्य इन्हें पालना चाहे तो यह मनुष्य के पूरे जीवन काल तक उनके साथ रह सकते हैं मादा मकाव पार्ट साल में दो से चार अंडे ही देती हैं और अंडों को 15 दिनों तक सेका जाता है जब मादा अंडों को सेक रही होती है तब नर भोजन का प्रवंद करता है और मादा को भी भोजन की सुविधा प्राप्त करवाता है 105 दिन के होते ही बच्चे उड़ना शुरू कर देते हैं और एक साल तक अपने मादा पिता के साथ रहते हैं मकाव पैरट्स का पेट भरते ही ये निकल जाते हैं ऐसे इस्थान की खोच के लिए जहां इनको विटमिन D से भरपूर मिट्टी प्राप्त हो सके इनका ये विवार थुड़ा अजीब है लेकिन इनके बड़े बड़े जुन्द आप पहुचे हैं नदी के इस किनारे पर लेकिन यहां पर भी मकाव पैरट्स अपिले नहीं आए हैं यहां पर भी छोटे तोतों की प्रजाख्यां मकाव पैरट के साथ आ पहुची है यह मिट्टी इनके लिए सोना है ऐसा माना जाता है कि जब ये तोते फलों के साथ साथ कुछ जहरीले फलों को भी खा लेते हैं तब ये इस मिट्टी को खा कर जहर के असर को खत्म कर देते हैं ये लाल मिट्टी इन तोतों की बाचन शक्ती को मजबूत कर देती है और ये स्मिर्टी को बड़े ही चाव सिखाते हैं फिलहाल तो ये जंगल व्यस्त है इनकी चीक चिलाहट से जैसे ही ये स्थान भोजन की कमी से जूज रहा होगा या प्रयाप्ट भोजन नहीं मिल पाएगा तब ये पक्षी इस स्थान को छोड़ कर ऐसी जगा चले जाएंगे जहां फिर से ये तोटे अपना पेट भर सके जंगल का ये संतुलन हर जीव को स्वस्त रखता है जैसे मनुष्य के हाथ में दिखाई देने वाली रेखाओं का पैटन अलग होता है वैसे ही मकाव पैरट के कलर्स का पैटन एक दूसरे से अलग होता है मकाव पैरट कई रंगों का मिक्सर होता है इनके शरीर में दिखाई देने वाले विभेन रंग इनको और अधेक सुन्दर बनाते है ये मोर के समान ही सबसे खुबसूरत पक्षी है और सभी पक्षी प्रजातियों में से मकाव पैरट की सबसे बड़ी खास्यत है कि ये अपना भोजन सीधा मुँसे नहीं उठाते हैं बल्कि अपने पैरों का प्रियोग करके किसी भी खाने की वस्तू को अपने पाउं से उठाते हैं हाला कि मकाव पैरट की ऐसी कई प्रजातियां हैं जो संकर्ड क्रस्त हैं जलवायों परिवर्तन के कारण जंगल में उपस्ति पेड़ों में फल्बी समय के साथ व्रिक्षों पर नहीं आते हैं और मानव विकास के कारण इन मकाव पैरट के प्रवास ने भी काफी बाधाय आ रही हैं पूरी दुनिया में केवल मकाव पैरट ही इंसानों की जुक सुविधा का शिकार नहीं बन रहे हैं बलकि कई जानवर अब तो इनसानों की विकास प्रकिरिया से लुप्ट होने के तागार पर हैं दक्षिन अमेरिका में स्थित अमेज़न जंगल वब ब्राजिल और उस्ट्रेलिया के जंगल एक मात्र ऐसे इस्थान है जहां पैरिट्स की कई खुबसूरत प्रजादिया पाई जाती है अगर हम बात करें कि मकाव पैरिट्स का शिकार कौन सा जंगली जानवर करता है तो हम आपको बता दें कि मकाव पैरिट्स का सबसे बड़ा दुश्मन होता है जंगल की वाइल्ड कैट वाइल्ड कैट्स घात लगाकर इन तोतों का शिकार करती हैं हाला कि मकाव पैर्ट के जुण्ड में रहने के फायदे भी कई हैं क्योंकि जुण्ड में कोई ना कोई मकाव पैर्ट सक्रिय रहता है और बाकी आराम से भोजन या फिर एक दूसरे को सजाने सवार में विजस्त रहते हैं हाला कि मकाव पैर्ट का जोड़ा बनते ही वो सीधा प्रजनन नहीं करते हैं क्योंकि उनके सामने होती है सबसे बड़ी चुनोती घोसला बनाना हर पक्षी अपने लिए एक ऐसे उचेतिस्थान का चयन करते हैं जहां कोई भी शिकारी उनके घोसले तक नहीं पहुँच सके लेकिन हाउलर मॉंकी सबसे बड़े दुश्मन है इन पैर्ट्स के क्योंकि ये बंदर इन तोतों के अंडों को खा जाते हैं मकाउ पैर्ट्स का ये जोड़ा इन बंदरों को यहां से भगाने की कोशिश कर रहा है लेकिन इन बंदरों से पीछा चुड़ाना इतना आसान नहीं है भला इन बंदरों के सामने तोतों की क्या मजाल Amazon के जंगल में हाउलर मौंकी सबसे प्रसिद्ध बंदर है वैसे तो हाउलर मौंकी के अलावा यहां कुछ अनुखी प्रजातियों के बंदर भी पाए जाते हैं लेकिन फिलहाल मकाव पैरेट्स के इस जोड़े को इन बंदरों के इलाके से दूर कहीं अपना घौसला बनाना होगा मकाव पैरेट्स एमेसान के सबसे बड़े पेडों का चुनाव करते हैं जहां पेडों की उचाई इतनी होती है कि शिकारी की नजर भी उनके घौसले तक ना पहुच पाई यह अपना घौसला पेडों के होल में बनाते हैं घौसला बनते ही इन तोदों के सामने होता है अपने बच्चों को पालने पोसने का सबसे बड़ा काम और माता पिता के देख रेख में जल्दी जल्दी से मकाववे भी बड़े हो जाते हैं जंगल का जीवान चक्र ऐसे ही चलता रहता है आमेसान का जंगल पूरी दुनिया को आधी आक्सिजन प्राप्त करवाता है वैसे तो इन जीवों के शोर मचाने के अलग-अलग मायने हो सकते हैं कोई जीव अपने साथी को पुकारने के लिए चिलाता है तो कोई अपने आसपास खत्रा देखकर चिलाता है जंगल का हर जीव सतरक रहता है हाउलर मॉंकी पेडों पर चरने के साथ साथ अपनी पूँच की मदद से एक जगह से दूसरी जगह तक जाने में माहिर होते हैं वैसे तो बंदर बिरादरी में मुख्य नरही होते हैं और हाउलर मॉंकी के जुण्ड का नेत्रत्म एक हटा-कटा नरही करता है इनके जुण्ड में लगभग 25 से 30 तक के सदस्य मौझूद हो सकते हैं और इस समू में प्रतेक हाउलर मॉंकी का अपना-पना ओदा होता है हाउलर मॉंकी भी एक दूसरे को सजाने सवारने का काम करते हैं ताकि अपने आपसी संबंद और मचभूत हो सके सही माइने में कहां जाए तो प्रतेक जीव का वेभार एक दूसरे से काफी अलग होता है और प्रकर्दी में प्रतेक जीव का अपना-पना स्थान है चीरी से लेकर बड़े बड़ी जीवों तक अंजीर का पेड एक मात्रम भोजन का स्त्रोथ है। जब जंदल में खाने की कमी महसूस होती है, तो सभी जीव पक्षी अंजीर के पेडों की खोज में निकल जाते हैं। अंजीर के पेडों में साल भर तक फाला दे हैं। एमेजॉन का वर्षावन नदी तालाब वहरे भरे पेड़ों से घिरा हुआ है और एमेजॉन का जंगल ही परियावरन के संतुलन को बनाए रखने में महत्वपूर्ण भुमी का निभाता है। एमेजॉन का वर्षावन पेरु को 13% कवर करता है। पेरु एक देश है और इस देश का सबसे प्रसित नैशनल पार्क मनुनैशनल पार्क है। पार्क में रहे रहे जीट वह पेड़ पोधों की सुधरता इतनी खुपसूरत है कि युनेस्को द्वारा इसे विश्व विरासत की सूची में शामिल किया गया है। पार्क में 200 से अधिक स्थान प्रजातियां पाए जाती हैं। दुनिया का सबसे बड़ा Amazon One जिसकी सबसे बड़ी सीमा ब्राजील के बाद पेरू में इस्थित है। अधिक बरसात होने के कारण यहां के जीव इस जंगल की प्रवेश में खुद को ढ़ालने में सफल हो गए है। हाला कि हर जीव और पेड़ पौधे एक दूसरे पर धिर भर हैं। कई प्रजातियां ऐसी भी हैं जो संगहर्श कर रही हैं अपनी पहचान और अस्तित्व को बचाए रखने में। मौसम और चारों ओर की प्रकर्टी में निरंतर बदलाव के कारण सबसे चिनोती पूर्ण कार्य हैं खुद को बदल दे मौसम के अनुकूल ढालना। और जो इस काम में असाफल हो गया तो उसका अस्तित्व इस प्रित्वे से हमेशा के लिए मिट जाएगा। वैसे तो मनु नैशनल पाग में सरीस्रपों की 68 प्रजातियां पाई जाती हैं और उभैचरों की 77 प्रजातियां मौजूद हैं। सुक्ष्म जीवों में तितलियों की 1300 से अधिक प्रजातियां वह प्राइमेट्स की 13 प्रजातियां पाई जाती हैं। वर्षा वन होने के कारण साल के किसी भी समय यहां वर्षा का होना मामूली बात है। यहां बर्षात का कोई समय नहीं होता है। इसलिए Amazon कहलाता है दुनिया का सबसे बड़ा वर्षा